Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो बीयू यूनिवर्सिटी मध्य प्रदेश है, भोपाल में पड़ती है ये, उसका ये पेपर लेके आए हैं। और ये पेपर Bsc 2nd year वालों का है, जो रेगुलर और प्राइवेट स्टूडेंटों को सेम पेपर बनता है। इस पेपर में हम केमिस्ट्री का सेकंड पेपर देखेंगे और केमिस्ट्री के सेकंड पेपर में क्या क्या क्वेश्चन बने हैं वो हम लोग ध्यान से देखने वाले हैं, ठीक है। और आपको लास्ट तक वीडियो में बने रहना है। कोई भी दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। ये जो क्वेश्चन मैं आपको शेयर कर रहा हूँ ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे, क्योंकि दो हज़ार बाईस का ये पेपर है और जो हमें इंपोर्टेंट क्वेश्चन दिए थे वही पेपर में बार बार रिपीट हो रहे हैं। तो सभी छात्रों से कहेंगे कि आप हमारे जो भी पेपर हुआ करें आपका, वो हमारे WhatsApp number seven zero three seven three two seven eight और थ्री एट, आप इस व्हाट्सएप नंबर पर उस फोटो खींचकर और अपना नाम लिखकर, ठीक है, अपना नाम लिखेंगे और यूनिवर्सिटी का नाम लिख के सेंड करेंगे, ठीक है, ताकि जो भी हो यूनिवर्सिटी उसका सटीक जानकारी दी जाए और उन, आपको उसके बारे में पूरी प्रॉपर तरीके से बताया जाए, ठीक है। तो जो भी पेपर होता है मैं सारे पेपर को रिव्यू कराता हूं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ बात करने वाला हूं जो पेपर का जो टोटल मार्क्स होंगे वो छब्बीस नंबर का पेपर है। और यहाँ देख सकते हो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पेपर है। यहाँ जो है वो तीन घंटे में आपको सोल्यूशन करना है। देख लीजिए यहाँ सेक्शन नंबर ए यहाँ दे रखा है। सेक्शन नंबर ए में बहुविकल्पीय क्वेश्चनों की बात की गई है, ठीक है। इसमें बहुविकल्पीय क्वेश्चन है जो आपके पांच नंबर के होंगे, आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पूरी आपको दिखाने वाला हूं कौन कौन से क्वेश्चन जो आपके पेपर में रिपीट हुए हैं, देख लीजिए। अब यहाँ इसको देखिए, जो आपका पेपर हुआ है ये देखिए, पहला जो क्वेश्चन आपका पूछा गया था ऑप्शनल टाइप क्वेश्चन जो बनते हैं बहुविकल्पीय क्वेश्चन, इसमें जो N I C O four के पूछा गया था संकुल में जो आयुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, तो बेटा जो आयुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या जो होती है वो जीरो होती है, ठीक है। इसमें हमें डी ऑप्शन लगाना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्यूरी समीकरण है, तो क्यूरी समीकरण कौन सी है, देखो यहाँ क्यूरी समीकरण ऑप्शन नंबर की बात की जाए तो क्यूरी समीकरण जो है वो बेटा डी ऑप्शन हमारा राइट रहेगा। देख सकते हो ये क्यूरी समीकरण कहलाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी को जो जिसने भी लगा के आया बिल्कुल राइट है। वही बात करो तीसरे ऑप्शन की, तो तीसरे पूछ हमसे पूछा गया था इलेक्ट्रॉन का निकलना, इलेक्ट्रॉन का निकलना किस पर निर्भर करता है, तो वो देखो रिडॉक्स अभिक्रिया, ठीक है, रिडॉक्स अभिक्रिया और ऑक्सीजन अभिक्रिया दोनों में होता है, तो रिडॉक्स अभिक्रिया राइट होगा। ऑप्शन नंबर बी को जो लॉक करके आया बिल्कुल सही हुआ। यहाँ बात करो चौथे ऑप्शन की, तो चौथा ऑप्शन दे रखा है, देखो यहाँ आपसे हाईएस्ट देखो जो आ, कह सकते हैं उच्चतम ऑक्सीकरण अवस्था के बारे में पूछा गया है कि जो एंटीनाइड एलिमेंट होते हैं उनकी उच्चतम अवस्था कौन सी होती है। तो बेटा न्यूनतम अवस्था की बात करें तो न्यूनतम की बात करता हूं, न्यूनतम मतलब कि कम से कम से कम तो आपको गए तीन, और उच्चतम की हमसे बात की है तो सात, तो इसको ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्ता आंसर होगा। यहाँ देखो एक क्वेश्चन है मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये ये दुर्बल क्षारकता की बात करूँ, ये क्वेश्चन मैं आपको बाद में बताऊंगा, ठीक है। और जो जो छात्र लगा के आया है अपने ऑप्शन के हिसाब से तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना कि इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। बाकी मैं वीडियो जब बनाऊंगा इसकी नेक्स्ट वीडियो, ठीक है, प्रॉपर सारी वीडियो बनाना है मुझे, सारे पेपर इकट्ठे कर रहा हूँ, उसके बाद में दोबारा से इसकी एक्सप्लेन कराऊंगा कि जो जो क्वेश्चन आए हैं उनके सारे सोल्यूशन कराएंगे हम लोग, ठीक है। अभी हम आपको पेपर दिखा रहे हैं, बस उसको ध्यान से देखिए कि कैसे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। अब यहाँ आप ध्यान से देख लीजिएगा, यहाँ जो क्वेश्चन बने हैं फाइव इंटू टू बराबर जीरो, मतलब कह रहा है कि आप पांच क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं, दो नंबर के हिसाब से दस नंबर के हो जाते हैं, ये बोल रहा है। अब यहाँ देखिए शॉर्ट क्वेश्चन है, तो पहला क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, देखिए पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है वो पूछा गया है डी ब्लॉक के जो तत्व होते हैं उनकी ऑक्सीकरण अवस्थाओं के बारे में, वो क्या है, ये हमसे पूछा गया। यदि आप ये क्वेश्चन नहीं करना चाहते तो दो अंगी यौगिक किसे कहते हैं आप ये बता सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया था, मोस्ट इंपोर्टेंट, वो पेपर में छप चुका है, आप देख सकते हैं। ये आपके दो नंबर के क्लियर हो जाता है, ये दो नंबर का क्वेश्चन पूरा क्लियर हो चुका है। उसके बाद में तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो देखो एलेक्स म्यूकन क्या हो समझाइए, दो नंबर का क्वेश्चन हो चुका है, इसको मैंने आपको इंपॉर्टेंट नहीं दिया था, ये क्वेश्चन आ चुका है। देखो लिगेंड समझौता से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन देखो पूरा दो नंबर का फंस चुका है, आप देख लीजिए। और देखो इफेक्टिव एटॉमिक नंबर रूल जो अठारह इलेक्ट्रॉन रूल होता है, ये पूरा देखो क्वेश्चन वही फंसा है, इसमें रूल इलेक्ट्रॉन की संख्या के बारे में बात करने वाले हैं, ये पूरा दो नंबर का क्वेश्चन फंसा है, आप देख लीजिए। जो क्वेश्चन बताए थे वही आए हैं। और एंटीनाइट संकुचन से आप क्या समझते हैं, एंटीनाइट संकुचन की जब बात करेंगे तो आप देख लीजिए ये भी हमारा दो नंबर का फंस चुका है पूरा क्वेश्चन, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ आप एंटीनाइट तत्व को नहीं करना चाहते तो लेंथेनाइट ऑक्सीजन अवस्था जो तीन होती है उनके बारे में आपसे पूछ रहा है, ये भी क्वेश्चन मैंने आपको इंपॉर्टेंट दिया था, देखो ये भी फंस चुका है। और वहीं बात करूँ उभयधर्मी, जो उभयधर्मी होते हैं इनके बारे में इंपॉर्टेंट नहीं दिया था, और लुईस की अवधारणा के लिए इंपॉर्टेंट दिया था, ये देखिए ये पूरा दो नंबर का फंस चुका है। पांच की पांच क्वेश्चन दो नंबर के फंसे, मतलब कि दस नंबर आपके यहाँ क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम सेक्शन नंबर सी में जाते हैं और सेक्शन नंबर सी में लॉन्ग क्वेश्चन पूछे गए हैं आपको, जो कह रहा है अब देखो सेक्शन नंबर में आपको तीन तीन नंबर का एक क्वेश्चन है, ठीक है। सेक्शन नंबर इसमें तीन तीन नंबर का एक क्वेश्चन है, लगभग आपको जो दो कितने दो क्वेश्चन करने होंगे, तीन तीन नंबर का क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ कितने क्वेश्चन आपको करने हैं आप, तो सारे क्वेश्चन करना है, तीन तीन नंबर के हैं आपके सामने दे रखे हैं तीन तीन नंबर। यहाँ ये नहीं कहा गया कितने क्वेश्चन आपको करना है, सारे क्वेश्चन करना है, तीन तीन नंबर के हैं। देखिए अब यहाँ देखो प्रथम, यहाँ कह रहा है प्रथम संचालक तत्वों के कार्बोहाइड्रेट सल्फर युक्त, मतलब प्रथम तत्व कौन से होते हैं, संचालक तत्व जिसे हम थ्री डी संकरण श्रेणी के अंतर्गत रखा जाता है, वही बात की गई है। तो ये पूरा क्वेश्चन फंस चुका है थ्री डी संकरण श्रेणी वाला, देखिए। और यदि आप वो ना करना चाहें, आप वो ना करना, देखो इसमें आपको क्या करना है, देखो ध्यान से देखिए, आप ये ये वाला करना नहीं चाहते हैं तो इसके अथवा वाला क्वेश्चन कर सकते हैं। जैसे कि आपसे बोला गया है जो डी ब्लॉक के एलिमेंट होते हैं उनकी आधार पर आपको बताना होता है, जैसे जटिल विन्यास, मतलब उनका डी ब्लॉक जो एलिमेंट होते हैं उनके विन्यास के बारे में, उनके प्रेरक गुण के बारे में। ये मैंने आपको दो हज़ार बाईस में इंपोर्टेंट क्वेश्चन दिए थे जो आपके पेपर में छप चुके हैं, देख सकते हो। तीन नंबर का यहाँ पूरा क्लियर हो जाता है। और उसके बाद में द्वितीय संकर श्रेणी, आप जानते हैं द्वितीय जो संकर श्रेणी होता है, सेकेंडरी जो ट्रांजिशन श्रेणी बोलते हैं, ठीक है, और रसायन के बारे में जिसे हम टू डी श्रेणी बोलते हैं, टू डी श्रेणी।
द्वितीय श्रेणी को, ठीक है, फोर डी फोर डी बोलते हैं इसको, फोर डी। प्रथम श्रेणी को थ्री डी बोलते हैं, प्रथम श्रेणी को थ्री डी बोलते हैं, और द्वितीय को देखो यहाँ बोला गया, देखो थ्री डी फोर डी है ना, टू डी और थ्री डी, थ्री डी को बोलते हैं four D and three D को बोलते हैं फाइव डी, और टू डी को जो बोलते हैं वो ठीक है, वन डी को जो बोलते हैं वो बोलते हैं थ्री डी श्रेणी तत्व। तो वही हमसे थ्री डी संकरण, देखो यहाँ हमसे द्वितीय की बात की गई है तो यहाँ बोला गया फोर डी श्रेणी तत्वों के संकरण के बारे में को बताना है, मतलब श्रेणी कैसी है उसके बारे में, एलिमेंटों के बारे में को बताना है। और यहाँ देखो यदि आप ऊपर वाला ना करना चाहो तो आप ये कर सकते हो, चुंबकीय गुण क्या होते हैं, द्वितीय द्वितीय संकरण श्रेणी के चुंबकीय व्यवहार के बारे में और उनकी तुलना करनी है, मतलब भिन्नता के प्रदर्शित करना है, तुलना करनी है, ठीक है। यदि आप वो ये क्वेश्चन पूरा देखो तीन नंबर का फंस चुका है। उसके बाद में देखो कीलेट क्या है, वर्नर के सिद्धांत के बारे में पूरा तीन नंबर का फंसा है। देखो ये सारे क्वेश्चन वही हैं जो हमने आपको कराए थे और वही पेपर में आए हैं। देखो ये लीटामर ये आर ये मैंने आपको इंपॉर्टेंट नहीं दिया था, लैंथेनम संकुचन और इनके गुणों के बारे में मैंने इंपॉर्टेंट दिया था, ये ढाई नंबर का क्वेश्चन है बेटा, ढाई नंबर का देख लीजिए। उसके बाद में आप देख सकते हैं यदि वो आपका क्वेश्चन ना हो तो एंटीनाइट के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ऑक्सीजन अवस्था के बारे में बता सकते हैं, ये भी ढाई नंबर का है। और अम्ल क्षार देखो ये दो नंबर का क्वेश्चन है कि अम्ल क्षार के लुईस अवधारणा के बारे में पूरा ये क्वेश्चन फंसा है, अम्लीय मतलब ये क्वेश्चन नहीं दिया था, मतलब जो मैंने ऊपर देखे आपने एक एक क्वेश्चन पेपर में आया है, खुद देख सकते हो आप। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, दो हज़ार बाईस में आने वाले क्वेश्चन जो मैंने आपको दिए हैं इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, उसका प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, high school, inter, B A, B S C, B Com playlist link उस तरीके से है, आप उस पर टच करिए, सारे लिंक आपको खुल जाएंगे, प्लेलिस्ट देख सकते हैं। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching video, bye bye.